हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanjay sankhyan और आप देख रहे हैं Hpnotifications by sankhyan। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक GeM का नया फीचर डिस्कस करने जा रहा हूं। ये है बिल ऑफ क्वांटिटी। मुझे लग रहा था कि जब हम GeM पे काम करते थे तो हमें कई बार ये लगता था कि हम अपना जो NIT है वो अपलोड नहीं कर पा रहे हैं और जो एक हम अपनी स्पेसिफिकेशन देना चाहते हैं वो नहीं हो पा रही थी, या फिर हम एक जो हमारा एक रहता था कि NIT जो हमारा ही अपना होना चाहिए जिसमें हम अपनी टर्म एंड कंडीशन डाल सकें, अपनी कुछ आ, अपनी हम कुछ चीज़ें ऐड कर सकें। तो लीजिए, वो सारे फीचर अब GeM में भी अवेलेबल हैं। आप अपने ढंग से NIT बना के अपनी टर्म एंड कंडीशन उसमें डाल के एक अपना BOQ bill of quantity अपना बना के उसी पे ही आप जो है वो टेंडर कर सकते हैं। तो ये नया फीचर GeM में अभी लॉन्च हुआ है और इसके ऊपर मैं आपके साथ चर्चा करने जा रहा हूँ। Bill of quantity means bill of quantity एक ऐसी एक फॉर्मेट होगा जिसमें आप अपने अपने आप इसमें एक्सेल सीट में एक अपने आप पैरामीटर देंगे। उस पर क्या होगा कि जो बिडर है वो उस पर रेट डाल के आपके पास यहाँ इवैल्यूएशन के लिए और टेंडर अवार्ड करने के लिए आपके पास आ जाएगा। ये क्या फीचर है, इसके लिए कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं। देखिए, एक तो पहली कंडीशन ये है कि जब तक अगर टेंडर की वैल्यू पाँच लाख रुपए से कम है तब हम बिल ऑफ क्वांटिटी पे नहीं जा सकते। मीन्स कम से कम पाँच लाख की टेंडर वैल्यू होनी चाहिए, तभी ही हम बिल ऑफ क्वांटिटी कर सकते हैं। दूसरा, जब हम ये तभी एप्लीकेबल होगा अगर GeM पे गुड्स अवेलेबल नहीं है और मल्टीपल गुड्स आप एक साथ जो है वो GeM पे लेना चाहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे हम कैमरा इंस्टॉल कराना चाहते हैं, सीसीटीवी सीसीटीवी कैमरा, तो होता क्या था कि जब हम GeM पे जाते थे तो सिर्फ कैमरे लग लेने पड़ते थे, वायर्स लग लेनी पड़ती थी, पोल लग लेने पड़ते थे। तो अब हम क्या कर सकते हैं कि इकट्ठा एक अपना टेंडर डॉक्यूमेंट बना के उसी में अलग अलग आइटमें डाल के हम जो है इकट्ठा टेंडर यहाँ पे कर सकते हैं। बट मैं बार बार ये बोल रहा हूँ कि ये तभी पॉसिबल हो पाएगा बिल ऑफ क्वांटिटी का जो बिड लगाने का, अगर टेंडर की वैल्यू पाँच लाख से अबव है। होता क्या है, देखिए, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वही gem dot G O V dot in पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ लॉगिन की ऑप्शन आती है। लॉगिन पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये हमारे से यूज़र नेम मांगेगा, ये कैप्चा डाले गए। कैप्चा डालने के बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी जो रजिस्टर्ड है बायर की वो यहाँ आ जाएगी। उसका आप पासवर्ड डालेंगे और पासवर्ड डालने के बाद जब सबमिट करिएगा तो ये हमारे पास फर्स्ट पेज GeM का खुल जाएगा और हम लॉगिन इसमें हो जाएंगे। देखिए, यहाँ जब हम कैटेगरी के साथ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आती है प्रोडक्ट, दूसरा आता है सर्विसेज, तीसरा आता है ब्राउज ऑल कैटेगरी। इसी में एक नया फीचर इन्होंने नई जो ऑप्शन यहाँ पे बिल ऑफ क्वांटिटी बेस्ड Bidding जो है वो यहाँ पे ऐड कर रखी है। हम यहाँ पे bill of quantity based Bidding पे क्लिक करेंगे। जब हम क्लिक करेंगे तो ये हमारे से जानना चाहेगा कि ये बताओ कि किस तरह की कैटेगरी में ये आपका जो बिड है वो लगने वाली है। तो हम यहाँ पे जब डाउन ड्रॉप हम यहाँ क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे तीन चार जो रिलेटेड यहाँ पे दिख जाएंगी। अगर हम चाहें तो यहाँ पे जो एक सर्च ऑप्शन है, यहाँ पे सर्च में हम जैसे सपोज करो हम हमें चाहिए सीसीटीवी कैमरा, तो सीसीटीवी जब हम लिखेंगे तो उससे रिलेटेड हमारे पास यहाँ पे तीन चार सर्विसेज जो हैं वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैटेगरी उसकी आ जाएगी। हम चाहें तो एक कैटेगरी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर हम चाहें तो एटलीस्ट तीन यहाँ कैटेगरी जो हम तीन कैटेगरी तक जो है सिमिलर कैटेगरी को हम यहाँ पे ऐड कर सकेंगे। इसका फ़ायदा ये होगा क्योंकि GeM जब हम यहाँ से कैटेगरी सर्च करेंगे और सिमिलर कैटेगरी, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि same category, it may be possible कि सेम कैटेगरी GeM पे अवेलेबल नहीं है। अ, अगर यहाँ पे हम जब कैटेगरी सिमिलर जैसे डाल देंगे तो जितने भी उस सर्विसेज को या जितनी भी उस कैटेगरी को सेलर हैं उनको एक नोटिफिकेशन चली जाएगी और वो इस बिड में पार्टिसिपेट ऑटोमेटिकली कर लेंगे। तो देखिए हमने क्या किया, यहाँ सर्च किया और सर्च करने के बाद जब मैंने इसको ओके किया तो यहाँ पे ये जो है वो हमारे पास एक स्टेप हमने कर दिया कि एक हमें कैटेगरी हमने GeM को बता दी कि इस कैटेगरी को हम प्रोडक्ट जो है वो लेना चाहते हैं। दूसरी बात, यहाँ जो हमारा एक NIT जो हमने बना के रखा है, it should be in the PDF form only, सिर्फ पीडीएफ फॉर्म का ही NIT यहाँ पे अपलोड होगा, बाकी फॉर्मेट में यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। और इस पीडीएफ की जो मैक्सिमम साइज है it should not be more than 25 MB। जब हम यहाँ इसको चूज फाइल करेंगे तो यहाँ से जो है फाइल अपलोड हो जाएगी। ये देखिए इस तरह वो जहाँ भी आपने रखी होगी फाइल आपकी अपलोड हो जाएगी। अब ये नेक्स्ट एक यहाँ पे एक जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो हमने कोई पैरामीटर रखे हैं जिस पे हम फाइनेंशियल बिड लेना चाहते हैं, बिल ऑफ क्वांटिटी जिसे हम बोलेंगे, तो ये बोलता है कि जो जो आपने डाल दिया वो तो ठीक है, पर इन्होंने भी यहाँ पे एक एक्सेल सीट में दे रखा है। एक्सेल सीट में जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखो ये देखिए यहाँ पे जब आपने क्लिक किया तो ये इस तरह ये खुल जाएगी। आप जो जो इसमें, क्योंकि because it is editable, तो आप जैसे डालना चाहेंगे, जिसमें कुछ एक कॉलम दे रखे हैं, जैसे टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है, क्वांटिटी है, यूनिट ऑफ, इस तरह कुछ भी हो सकता है, कंसाइनी, डिलीवरी पीरियड, ये आप चाहें तो मल्टीपल कंसाइनी को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि एक प्रोडक्ट जो अलग-अलग जगह पे हमारा जाना चाहिए। एक जो मेन चीज़ मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा, ये आता है कंसाइनी, देखिए ये आता है कंसाइनी आईडी। ये कंसाइनी आईडी कहाँ से मिलेगी? जब तक आप कंसाइनी आईडी नहीं लिखेंगे तब तक आगे प्रोसीड नहीं हो पाता है। तो अगर आप कंसाइनी आईडी मीन्स जो आपने कंसाइनी बना रखे हैं उनकी कोई आईडी है, अगर आपको नहीं याद है तो आप क्या करिए कि यहाँ पे एक ऑप्शन आती है डाउनलोड कंसाइनी लिस्ट। जब आप डाउनलोड कंसाइनी लिस्ट करेंगे तो आपके पास वहाँ से कंसाइनी की जो आईडी है वो आ जाएगी। आप कॉपी करके उसको यहाँ पे ये जो कंसाइनी आईडी है यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। जब आपने ये सब कुछ कर लिया तो यह ऑप्शन आती है ऐड आइटम्स। तो आपने क्या किया कि यहाँ से ये आपने प्रोडक्ट जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ से आपके ऐड हो गए और ये चले जाते हैं ऐड टू कार्ट में। अब आप चाहें, आप इसको चाहें तो 10 दिन तक यहाँ पे रख सकते हैं। 10 दिन के बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ से हट जाता है। तो मीन्स हमारे पास टेक्निकली 10 डेज हैं कि हम यहाँ से ऑर्डर जो है वो आगे प्लेस कर सकते हैं। तो ऑर्डर प्लेस करने के लिए हम क्या करेंगे, place proceed to checkout. Proceed to checkout करने के बाद यहाँ पे सिर्फ हमारे पास एक ही ऑप्शन होगी बिड। यहाँ पे डायरेक्ट परचेज ऑप्शन नहीं होगी, क्योंकि डायरेक्ट परचेज तब होती है जब पच्चीस हज़ार है या जब हम कंपैरिजन करके पाँच लाख तक कोई ऑर्डर करते हैं। क्योंकि मैंने बताया कि बिल ऑफ क्वांटिटी सिर्फ हम तभी कर पाएंगे जब वैल्यू, टेंडर की वैल्यू पाँच लाख से अबव होगी। तो यहाँ से डायरेक्ट परचेज की ऑप्शन जो है वो आर्काइव है, हट गई है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे बिड पे क्लिक करेंगे। बिड पे क्लिक करने के बाद ये बोलता है कि कंफर्म कर लो कि जो आप ऑर्डर प्लेस करने वाले हैं वो सेटिस्फेक्शन, आपकी सेटिस्फेक्शन के अकॉर्डिंगली है और आप यही प्रोडक्ट लेना चाहते हैं। अब वो ही है यहाँ पे जो बिड के लिए सात स्टेप्स हैं। पहला स्टेप होता है स्पेसिफिकेशन, दूसरा इसमें स्टेप रहता है कंसाइनी, जो जिसको आपने कंसाइनी को जितनी प्रोडक्ट देने हैं। तीसरा रहता है डिटेल, चौथा जो इसमें स्टेप रहता है ईएमडी या जो ईपीजी आपने लेनी है। पांचवा स्टेप रहता है स्प्लिटिंग और छठा स्टेप रहता है टर्म एंड कंडीशन और सातवां रहता है कि आपने ओटीपी डाल के इसको ऑर्डर प्लेस करना है। तो अब मैं इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा, क्योंकि अगर आप ये जानना चाहते हैं कि बिड कैसे होती है और कैसे ये पाँच छः सात स्टेप जो हम इसको आगे प्रोसीड करते हैं, तो मेरी एक वीडियो बिड क्रिएशन पे स्पेशली मैंने बनाई है, उस पर जरूर देखिए। यहाँ पे फटाफट मैं इसको जस्ट यहाँ पे गो थ्रू करता हूँ। देखिए स्पेसिफिकेशन जब आप डालेंगे, जब आप यहाँ पे क्लिक करिएगा तो आपकी स्पेसिफिकेशन खुल जाएगी। यहाँ पे मैंने दो ऐड किए हैं प्रोडक्ट, तो एक है यूपीएस जो कंट्रोल पैनल था और साथ में लिया है मैंने इंस्ट्रूमेंटल केबल्स। तो जो दोनों को ऊपर जब मैं जिसके ऊपर क्लिक करूंगा स्पेसिफिकेशन खुल जाएगी। आप इसको कंटिन्यू करके ऐड आगे प्रोसीड कर सकते हैं। दूसरी ऑप्शन आती है, देखिए पहले ये किया फिर उसके बाद दूसरा कर लिया। दूसरी बात ये अगला बताता है कि ये देखिए जब आपका ग्रीन हो गया मीन्स अब आपने एक स्टेप कंप्लीट कर लिया है। अगला स्टेप चलता है आपका, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो खुल जाता है कि detail, detail means bid duration कब होगा, बिड एंड डेट कब होगी, बिड की लाइफ साइकिल कितनी है, बिड ऑफर वैलिडिटी कितनी है, आ, क्या आप बिड को आरए में कन्वर्ट करना चाहते हैं। ये छोटी छोटी फील्ड हैं जो आप फिलअप करने के बाद आ, आगे प्रोसीड कर जाएंगे, सेव एंड कंटिन्यू। एक मेन चीज़ जो यहाँ पे आपको देखनी होगी वो ये है कि सिलेक्ट इवैल्यूएशन मेथड, मींस आप ये जो बिड है इसको इवेल्युएट कैसे करेंगे। इवेल्युएट करने के तीन मेथड हैं। देखिए, एक तो पहला मेथड ये है कि आप चाहें तो टोटल जो आपने एक बिड बनाई है, टोटल अमाउंट इकट्ठे को आप सारे के सारे को इकट्ठा इवेल्युएट कर सकते हैं। अगर इसी बिड में आपने अलग अलग आइटम ले रखी है, जैसे सपोज करो सीसीटीवी कैमरा है, तो सीसीटीवी कैमरे में कैमरे की जो आप अलग इवैल्यूएशन करना चाहते हैं, उसमें जो तार लगने वाली है उसकी अलग इवैल्यूएशन करना चाहते हैं, उसमें जो पोल लगने वाले हैं अलग अलग करना चाहते हैं, उसकी सबकी इवैल्यूएशन अलग अलग करना चाहते हैं, तो आइटम वाइज इवैल्यूएशन की ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है। और तीसरी ये है, अगर आप चाहते हैं कि मैंने कुछ एक दो तीन आइटमों का एक ग्रुप अलग बनाना है, तो आप ग्रुप वाइज भी यहाँ पे इवैल्यूएशन कर सकते हैं। बाकी ये देखिए यहाँ पे अलग-अलग आप चाहें तो ये कंसाइनी लोकेशन है, और इसी तरह आप इसको कंटिन्यू करते करते इस पर ज़्यादा कोई ज़्यादा आइटम नहीं है। आप सिंपली जस्ट जैसे आप बीट बनाते हैं वैसे बीट बना बना के टर्म एंड कंडीशन डालते हुए ईपीजी अगर आप लेना चाहते हैं, परफॉर्मेंस गारंटी लेना चाहते हैं, पाँच लाख तक हम नहीं ले सकते। तो ये सब आप करते करते यहाँ पे लास्ट में टर्म एंड कंडीशन जरूर डालिए, क्योंकि टर्म एंड कंडीशन आप जितनी डालेंगे उत, आ, उस, उतना ही आपको बेटर प्रोडक्ट आपको अवेलेबल हो सकता है। पर मुझे लगता है ज़्यादा यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने जो NIT बनाया है वहाँ पे मैक्सिमम जो टर्म एंड कंडीशन हमने डाल रखी होती है। तो जब आप इसको ओके क्लिक ऑन सबमिट पे करेंगे तो ये लास्ट में वो एक ऑप्शन आती है I agree with the term and conditions. जब आप इस पर क्लिक करेंगे मीन्स आपकी बिड बन के तैयार है, आप जब भी चाहें इसको पब्लिश कर सकते हैं। पब्लिश करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपके तीन इन्होंने ऑप्शन दे रखी हैं, वेरीफाई विद ओपीडी ओटीपी, दूसरा है ई साइन और तीसरा है डीएससी डिजिटल सिग्नेचर के साथ भी आप लॉगिन कर सकते हैं। सिंपल बेस्ट तरीका यही है, जो ओटीपी आप डालिए, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद क्या होगा कि आपका ये जो टेंडर है पब्लिश, ये जो बिड है आपकी पब्लिश हो जाएगी। बिड पब्लिश होने के बाद क्या होगा कि जिस जिस जो भी इस प्रोडक्ट को सेल करने वाले सेलर हैं उनको एक नोटिफिकेशन जा चली जाएगी और आप वो जो है वो आपकी बिड पे पार्टिसिपेट कर देंगे। तो ये था एक नया फीचर जो मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करना चाह रहा था, बिल ऑफ क्वांटिटी, जो हमें बार बार लग रहा था कि एक हमारा NIT जो हम बनाते हैं वो अपलोड नहीं हो रहा था और हमें कुछ लग रहा था कि मल्टीपल आइटमें लेनी तब हमें दिक्कत आ रही थी, क्योंकि बंच बिड में भी ये ऑप्शन है आ, हमारे से नहीं हो पा रही थी। तो मुझे लगता है कि अच्छा फीचर है और अगर आप चाहें तो बिल ऑफ क्वांटिटी पे भी आप बिड करके एक बार इस पर प्रैक्टिस करिए। मुझे लगता है कि बहुत अच्छा फीचर GeM ने ऐड किया है। इसी तरह की वीडियो मैं आपके साथ लेकर अपडेट आपको करता रहूँगा। Keep watching Hpnotifications by sankhyan. जय हिंद, जय हिमाचल। अगर आपकी कोई क्वेरी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर लिखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए। Thank you, धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।